हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे मैगी, जो बच्चों की फेवरेट होती है। तो इसको हम मिनटों में बनाकर तैयार कर लेंगे और बहुत ही टेस्टी मैगी बनती है ये। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में हमने दो चम्मच ऑयल ले लिया है। ऑयल को हल्का गर्म होने देंगे और इसी के साथ हमने दो से तीन हरी मिर्च ले ली है बारीक काट कर। आप चाहें तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं और बच्चे तीखा नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर दीजिए। और इसी के साथ हमने एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है और उसको हमने इस तरीके से कट कर लिया है। तो प्याज को हमने बारीक कट कर लिया है। एक गाजर को हमने बारीक कट कर कर ले लिया है। हरी शिमला मिर्च ले ली है हमने, इसको भी बारीक कट कर लिया है। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर हमने हरी मटर ले ली है, एक चौथाई कप हरी मटर ले लिए हमने। तो इसको भी हम इन सब चीज़ों के साथ अच्छे से भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसको भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है सब्जियों को। और सब्जियां आप इसमें अपनी पसंद की कोई भी ले सकते हैं। और इसी के साथ हमने यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लिया है और स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। और एक टमाटर को हमने बारीक काट कर ले लिया है। और अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने इसमें दो कप पानी ले लिया है। दो पैकेट मैगी लिए हमने, तो इसलिए हम इसमें दो कप पानी का यूज़ कर रहे हैं। जो मैगी पाउच के अंदर मसाला मिलता है वो इसमें डाल देंगे। तो दोनों पैकेट को हमने इसमें डाल दिया है। तो इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। मैगी के साथ जो मसाला मिलता है उसमें भी नमक मिर्च वगैरह होता है, तो आप इसी के स्वाद के अनुसार नमक का यूज़ करें। तो चलिए अच्छे से इसमें बॉईल आ गया है और अब इसमें हम मैगी डाल देंगे। तो फ्रेंड यहाँ पर दो कप पानी में दो पैकेट मैगी एकदम परफेक्ट बनती है। तो देखिए इसको अच्छे से पलट देंगे और अब इसको ढककर हम दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तो चलिए चेक कर लेते हैं।
तो फ्रेंड, यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं और इसको हम एक से दो मिनट के लिए और पकने देंगे। इस तरीके से इसको मिक्स कर देंगे मैगी को। ये देखिए, हल्के हाथ से इसको चला देंगे। आप चाहें तो मैगी को तोड़कर भी डाल सकते हैं। हमने साबुत ही डाल दिया था मैगी को। तो देखिए फ्रेंड, बस इसी तरीके की मैगी हमको चाहिए। तो अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और फ्रेंड, ये मैगी चिपकती बिल्कुल नहीं है। आप देख सकते हैं हमने मैगी को प्लेट में निकाल लिया है और कितनी खिली खिली मैगी बनी है। और फ्रेंड, इसका टेस्ट तो इतना गजब का होता है कि आप अगर इस तरीके से एक बार मैगी बनाएंगे तो हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो इसको आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।